गर्मियों की छुट्टी में अगर कैंची धाम या नैनीताल घूमने जाने का प्लान बना रहे हैं तो अल्मोड़ा जाने पर आपको नया अनुभव हो सकता है। दरअसल पूरी दुनिया में हर जगह पर गुरुत्वाकर्षण बल एक जैसा नहीं है। दुनिया भर में तीन जगहें ऐसी है जिनको जबरदस्त चुंबकीय शक्ति का केंद्र माना जाता है। इनमें से एक जगह भारत में उत्तराखंड राज्य के अल्मोड़ा जिले में है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी NASA ने जब अल्मोड़ा जिले में कसार पर्वत पर शोध और अध्ययन किया तो पता चला कि कसार देवी मंदिर के आसपास का पूरा क्षेत्र वैन एलन बेल्ट का हिस्सा है। शोध जब आगे बढ़ाया गया तो NASA कसार पर्वत की जबरदस्त कॉस्मिक एनर्जी देखकर हैरान रह गया। तो वहीं विशाल भूचुंबकीय पिंड भी है यहाँ पर। इसी वजह से इस क्षेत्र में गुरुत्वाकर्षण बल बाकी जगहों के मुकाबले काफी ज्यादा है। NASA ने काफी समय तक कसार पर्वत पर वैन एलन बेल्ट बनने की वजहों को जानने के लिए शोध किया। उत्तराखंड के कसार देवी मंदिर के आसपास के क्षेत्र, इसके अलावा दक्षिण अमेरिका के पेरू में माचू पिच्चू और इंग्लैंड के स्टोनहेंज में काफी समानताएं हैं। तीनों जगहों पर चुंबकीय शक्ति का विशेष पुण्य यहाँ पर पाया गया है और ऐसे में तीनों जगहों पर ध्यान करने से मानसिक शांति महसूस होती है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी ने चिन्हित कर जीपीएस आठ भी इन जगहों पर लिखा है, जहां अल्मोड़ा के कसार देवी मंदिर को भी कभी भी वैज्ञानिक नजरिए से अहमियत नहीं दी गई थी, लेकिन जब NASA ने इस क्षेत्र में भूचुंबकीय प्रभाव को मान्यता दी तो अब काफी लोग यहाँ मेडिटेशन का अनुभव लेने पहुंचने लगे हैं। कसार देवी मंदिर परिसर में एक पॉइंट जीपीएस आठ है। इसी के नजरिए से NASA ने ग्रेविटी पॉइंट के बारे में बताया। मुख्य मंदिर के द्वार के बाईं तरफ के स्थान को चिन्हित करते हुए NASA ने जीपीएस आठ लिखा है। स्थानीय लोगों के मुताबिक कसार देवी मंदिर दूसरी शताब्दी का है। हर साल नवंबर से दिसंबर तक कसार देवी मंदिर मेला भी लगता है। इसके साथ ही कसार देवी के मौजूदा मंदिर को बिड़ला परिवार ने 1948 में बनाया था, जहां 1950 के दशक में ये बनाया गया एक शिव मंदिर भी है। और बताया जाता है कि स्वामी विवेकानंद 1980 में यहाँ आए थे। उन्होंने यहाँ की एक एकांत गुफा में गहन ध्यान किया था। उनके अलावा पश्चिमी देशों के कई साधक भी यहाँ आ चुके हैं। ये क्षेत्र क्रैंक क्रिस के लिए भी पहचाना जाता है। ये क्षेत्र 1980 से 90 के दशक में हिप्पी आंदोलन में बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हुआ। कसार देवी मंदिर में गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर, तिब्बती बौद्ध गुरु लामा आंग्रिका गोविंद, पश्चिमी बौद्ध शिक्षक रॉबर्ट थ्रूमैन भी आ चुके हैं। DS Lawrence, Cat Stevens, Bob Dylan, George Harris, Denmark के एल्फ्रेड सोरेनसन जैसी हस्तियां यहाँ पर आई हैं। साथ ही धार्मिक और पर्यटन ही नहीं, कसार देवी मंदिर वैज्ञानिक नजरिए से भी काफी ज्यादा दिलचस्प है। इसका संबंध पृथ्वी के ठीक बाहर मौजूद मैग्नेटोस्फेयर से है, जहां धरती के मैग्नेटोस्फेयर के कारण भारी संख्या में एनर्जी से भरे हुए चार्ज पार्टिकल्स की लेयर बनी हुई है और इसे ही वैन एलन रेडिएशन बेल्ट कहते हैं। जहां NASA की रिसर्च पुष्टि करती है कि पृथ्वी का भूचुंबकीय क्षेत्र और पवन को रोककर ऊर्जावान कणों को बिखेर कर वायुमंडल को नष्ट होने से बचाता है। इस बेल्ट का नाम आयोवा यूनिवर्सिटी के अंतरिक्ष विज्ञानी जेम्स वैन एलन के नाम पर रखा गया है।